हेलो दोस्तों, कंक्रीट होल बीट इसी के लिए कुछ डिटेल्स वीडियो आपके साथ शेयर करते हैं। एक फ्रेंड रिक्वेस्ट किया था, हाउस में AC installation काम करते हैं, उसमें वॉल में होल करना पड़ते हैं, तो उसी के लिए कुछ वीडियो आपके साथ शेयर करते हैं। सभी को पता होता है जो ड्रिल बीट है, ये बीट हम ज़्यादा यूज़ करते हैं होल के लिए। ये जो बीट होता है कौन से मशीन के लिए ये बीट बहुत ही अच्छे से वर्क करता है, उसमें मशीन जल्दी डैमेज नहीं होगा, आर्मेचर जल्दी ख़राब नहीं होगा, उसमें बीट भी बढ़िया से चलेगा। तो आपको पहले जानना है जो बीट कैसे काम करते हैं। ये जो बीट होता है, जैसे एंगल ग्राइंडर में हम होल करते हैं ना, होल बीट डाल के, तो इसमें ऐसे ही घूमते हैं। तो इसमें आपको नॉर्मल मोड में डाल के आपको घुमा के कटिंग करना है, हैमर मोड में नहीं।
ये जो बीट है बहुत ही हेवी होता है और होल भी बड़े होता है, तो मशीन में बहुत ज़्यादा लोड पड़ते हैं। लोड पड़ने पर बीट लॉक हो जाता है, मशीन का आर्मेचर जल्दी जल्दी डैमेज भी हो जाता है और उसमें टूल होल्डर जहाँ पे बीट फिटिंग होता है वो भी जल्दी जल्दी प्ले हो जाता है। तो हमें काम भी करना है तो अच्छा वाला एक Drill Machine खरीदना है।
एक Drill Machine खरीदना है। बीट में डायमंड फिटिंग्स ऐसे होता है, तो इसको आपको हैमर मोड में चला के कटिंग नहीं करना है, आपको घुमा के करना है। तो नॉर्मल मोड में घुमा के कटिंग करना है। तो हेवी ड्यूटी जो होल मशीन है उसमें अंदर पानी डाल के कटिंग करते हैं, तो उसका वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। होल बीट बहुत सारे साइज में मिलते हैं, तो आपके साथ कुछ शेयर करते हैं।
वॉल में होल करने के लिए आपको नॉर्मल Drill Machine से होल करना है, उसमें हैमर मोड नहीं है। नॉर्मल मोड में आपको घुमा के उसमें कटिंग करना है। आपको यूज़ करने के लिए एक अच्छा वाला मशीन खरीदना है। तो आपको लाइट मशीन से ये काम नहीं होगा। ये बीट कहाँ यूज़ करना है हमें पता नहीं होता है। तो 220 Hammer Drill Machine में कभी कभार हम यूज़ कर लेते हैं, काम तो बड़े से करते हैं। कभी कभार क्या होता है, टूल होल्डर प्ले हो जाता है, आर्मेचर जल जाता है। मशीन में बहुत ज़्यादा ओवरलोड पड़ने पर ऐसे प्रॉब्लम होता है। मशीन बहुत ही लाइट होता है, इसलिए ऐसे प्रॉब्लम होता है। 226 Hammer Drill Machine में सेम प्रॉब्लम होता है। ये मशीन भी बहुत ही लाइट है, तो हेवी ड्यूटी वर्क के लिए ये मशीन नहीं है। तो ये मशीन होल कर सकते हो, उसमें ड्रिलिंग करने के लिए ठीक है। होल बीट डाल के आप इसको ड्रिलिंग नहीं कर पाओगे। 326 Hammer Drill Machine best होता है, बहुत ही हेवी है, बहुत अच्छे से वर्क भी करते हैं। इसमें आपको तीन मोड नहीं होते हैं, थ्री मोड्स नहीं है, इसमें टू मोड्स आपको देखने को मिलते हैं। एक हैमरिंग और एक हैमरिंग, एक ब्रेकरिंग मोड होते हैं। इसमें नॉर्मल मोड रहने पर हम इसको बड़े से वर्क कर सकते थे। तो ऐसे इसको इस्तेमाल करेंगे तो इसमें क्या होगा, बीट डैमेज हो जाएगा। हमारे में चलाने से बीट में टक्कर आएगा, टक्कर आने पर बीट जल्दी जल्दी डैमेज हो जाएगा, आप बड़े से काम नहीं कर पाओगे। तो आपको एक अच्छा वाला मशीन लेना है, तो आपको ऐसे एक मशीन खरीदना है जिसमें हेवी ड्यूटी भी हो, उसमें थ्री मोड है। तो Makita कंपनी का जो मशीन है इसमें आपको थ्री मोड देखने को मिलते हैं।
मशीन हेवी ड्यूटी है, तो आपको एक अच्छा वाला मशीन खरीदना है तो ऐसे मशीन आप खरीद सकते हो, बहुत ही अच्छे हैं और बहुत अच्छे से वर्क भी करते हैं। इसमें आपको थ्री मोड देखने को मिलते हैं, तो सभी काम एक साथ आप कर पाओगे। इसमें तीनों मोड है, इसमें हेवी ड्यूटी भी है। देखिए आपको तीनों मोड देखने को मिलते हैं, बहुत अच्छे मशीन है। आपको एक अच्छे मशीन खरीदना है तो Makita कंपनी का ये मशीन खरीद लीजिए, बहुत ही अच्छे से वर्क करेगा, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा।